लंबे इंतजार के बाद फाइनली विपाशा बासू के घर में खुशी आने वाली है विपाशा बासू की शादी को 6 साल हो गए और इस बीच कई बार ऐसा हुआ जब विपाशा के प्रिग्निंसी की खबरे उड़ी लेकिन हर बार ये खबरे गलत ही निकली अभी जब खबर आई कि विपाशा बासू हमें फिर से नो एंट्री के सीक्वल में नजर आ सकती है तो अब एक ऐसी खबर आई है जिसे ये तो क्लियर है कि विपाशा नो एंट्री में तो नजर नहीं आएंगी क्योंकि विपाशा की entry life के एक नए phase में हो रही है motherhood के phase में जी हाँ विपाशा बसू जल्द ही mother बनने वाली है विपाशा बसू pregnant है आज सब तरफ यही चर्चा है कि विपाशा बसू pregnant है विपाशा बसू या उनके husband करन सेंग ग्रोवर द्वारा कोई official announcement नहीं की गई है लेकिन sources के मताबिक ये खबर सही है आपको बता दे कि कुछ महीने पहले विपाशा को लेकर एक blind item आया था जिसमें कहा गया था कि बॉलेवूट की ये bombshell pregnant है लेकिन अपनी pregnancy की खबर ये अभी media के सामने खोल नहीं रही है क्योंकि इनकी pregnancy में बहुत सारी complications है और पिछले कुछ समय से doctors से जाच करवा कर सारे treatments लेने के बाद finally actress जो है वो pregnant हो चुकी है लेकिन pregnancy का कुछ समय निकालने के बाद ही actress जो है खुलासा करेगी और अब finally विपाशा के pregnancy की खबरें मीडिया में हैं विपाशा ने लंबे समय से low profile maintain की हुई है विपाशा जादा मीडिया में भी नजर नहीं आती है सोचिल मीडिया पर भी वो अपनी latest pictures कम ही डालती है ऐसे में आज विपाशा की ये खबर आते ही लोगों ने विपाशा को congratulate करना शुरू कर दिया बस लोगों को इंतजार है कि कब खुद विपाशा आकर अपनी pregnancy का खुलासा करे आपको बता दे कुछी समय पहले आलिया भट ने अपनी pregnancy का खुलासा किया था रनबीर कपूर के बच्चे की माहू जल ही बनने वाली है और अब विपाशा के pregnancy के खबरों ने सभी को खुश कर दिया है कही न कहीं Bollywood इंडस्ट्री के अक्टर्स न्यू गोल्स दे रहे हैं रियल लाइफ के गोल्स दे रहे हैं कि काम अपनी जगे लेकिन फैमिली, शादी, बच्चे ये अपनी जगे बिपाशा ने अक्टर करन सेंग ग्रोवर के साथ 2016 में शादी की थी एक फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों के बीच प्यार हुआ और दोनों शादी के बंदन में बन गए जहां बिपाशा लंबे समय तक जौन को डेट करती रही वही करन सेंग ग्रोवर टू टाइम्स डिवोर्स ही है